हेलो फ्रेंड्स, जय श्रीमन नारायण। कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जी देखिए, ये है इवनिंग का टाइम और अभी लग रही है मेरी शाम की झाड़ू। और शाम को देखिए मैं थोड़ी देर रेस्ट कर कर लिया था हम लोगों ने और थोड़ी देर हम लोग रेस्ट करके दिन में थोड़ी देर में हमेशा ही सो जाती हूँ खाना खाने के बाद, क्योंकि सुबह से जो है ना पूरे दिन थकान लग जाती है, तो इसीलिए थोड़ी देर जो है शाम को मैं थोड़ी देर हमेशा ही रेस्ट कर लेती हूँ, मतलब अपने आप ही मेरी आँखें जो है बंद होने लगती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे सारे घर में जो है झाड़ू लगा ली है। अंदर जो मंदिर वाला रूम होता है ना वो मेरा थोड़ा गंदा इतना ज़्यादा होता नहीं है, तो फिर वहाँ पे इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है शाम की झाड़ू की, तो कभी लगा लेती हूँ कभी नहीं। तो इसीलिए बाहर थोड़े बहुत कपड़े भी जो है सुबह मैंने सुखाए हुए थे वो भी निकाल लिए हैं। और धूप अभी बहुत ज़्यादा तेज़ है हमारे उधर, इतनी तेज़ धूप आती है ना तो बिल्कुल मन नहीं करता गेट खोलने का, बालकनी का भी नहीं ना किचन की भी बालकनी का मैं खोलती नहीं हूँ शाम को गेट, बिल्कुल भी मन नहीं करता। तो झाड़ू लगाने के बाद मैंने जो है अपने लिए चाय चढ़ा ली है थोड़ी बहुत, और चाय पी लूँगी मैं। और दो दिन की जो मेरे बर्तन थे ना तो उनको भी जो है अपनी जगह पर अरेंज कर लूँगी। और सबसे बेकार <laughs> काम लगता है मुझे बर्तन धोना, मुझे इतना ज़्यादा दिक्कत नहीं लगती बर्तन धोने की, और ये बर्तन संभालने का ना मुझे बहुत बेकार, ये मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है ये वाला काम, अपनी जगह पर जो है बर्तन अरेंज करना। तो ये काम तो करना ही है। तो चलिए बर्तन लगा दिए हैं मैंने, और चाय भी देखिए मेरी यहाँ पे उबल गई है अच्छे से। तो शाम को सारे काम करने के बाद ही आराम से चाय पीने का जो इंजॉय आता है ना वो मैं आराम से ही पीती हूँ चाय शाम की। झाड़ू वाड़ू लगा के और कपड़े वपड़े अंदर रख दिए हैं, अभी तय तो नहीं करके रखे हैं, कर लूँगी अभी तय, पहले चाय पी लूँगी आराम से। चाय भी ले जाऊँगी अपने अपने लिए और साथ ही साथ जो है कपड़े भी तय कर लूँगी बाद में। और यहाँ पे थोड़े से अरब को दे दिया था मैंने दूध और अपने लिए बना ली थी चाय। और आधे ने तो मना कर दिया था पीने के लिए तो उसको नहीं दिया था। आजकल गर्मी होने लग गई है ना, तो इसकी वजह से बच्चे चाय पी दूध पीने के लिए ना बिल्कुल भी राज़ी नहीं होते हैं, तो इसीलिए उसने मना कर दिया था पीने के लिए। और थोड़ी देर जो है आराम से बैठ के चाय पी लूँगी। और सामने जो है आराध्या डांस भी दिखा रही थी, और अब उसको नीचे जाना है खेलने के लिए, तो उसकी फ्रेंड जो है ना आ जाती है उसको बुलाने के लिए ऊपर, तो आ गई थी मेरे पास कि मम्मा मेरे बाल बना दो। और बाल बनाने तो मतलब उस बाल नहीं बनाने देती है बिल्कुल भी, बहुत ज़्यादा दर्द होता है उसको, बोलती है कि बाल बनाने में उसको ज़्यादा दर्द होता है। तो आज ऐसे ही बना दिए थे मैंने उसके बाल, ऑयल भी ज़्यादा नहीं लगाया है, दिन में लगाया था थोड़ा सा और तो ज़्यादा ऑयल भी नहीं लगाया हुआ अभी।
तो यहाँ पे इसके बाल मैंने बना लिए हैं और मैं भी जो है जी थोड़ा बहुत कपड़े रखे हुए हैं उनको तय करके रख लूँगी। और फिर थोड़ी देर आज मुझे थोड़ा बच्चे जिद कर रहे हैं बहुत ज़्यादा कि मुझे हमारे लिए नूडल्स बनाओ नूडल्स बनाओ, कब से मेरे पीछे पड़े हुए हैं। तो ऐसे हो जाता है कभी कुछ कभी कुछ, तो इतना ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा था मुझे बनाने का, तो इसीलिए आज सोचा क्यों ना इनके लिए जो है नूडल्स बना दूँगी। तो यहाँ पे कपड़े मैंने तय करके रख लिए हैं और थोड़ा सा अपने बाल भी बना लिए थे। और उसके बाद जो है मैंने रख दिए है कढ़ाई और मैं लेके आई हूँ हक्का नूडल्स, दो पैकेट लेके आई थी। तो उसके लिए मैंने सबसे पहले गर्म पानी कर लिया है और उसमें नमक डाल दिया है। और फिर नमक डालने के बाद ना मैं उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दूँगी। तो फिर उसमें जब पानी अच्छे से गर्म हो जाएगा ना, फिर मैं उसमें डालूँगी ऊपर से नूडल्स। नूडल्स जो है अच्छे से गर्म पानी में थोड़ी देर थोड़ी देर उबालना है नूडल्स को, मुझे ज़्यादा नहीं उबाला मैंने, थोड़ी देर ही उबाला तो वो थोड़े से नरम हो जाते हैं ना। फिर उनको जो है अच्छे से उबालने के बाद मैं पूरा गीला करके, मतलब जब अच्छे से उबल जाएंगे ना उसके बाद मैं इनको उबाल कर ही जाऊंगी नीचे। उबालने के बाद फिर मैं ऊपर आने के बाद ना फिर इनको सीधे बनाऊंगी। तो इसीलिए मैं इसको अभी उबाल कर जाऊंगी। तो ये इनको मैंने रख दिया है और कढ़ाई कढ़ाई में जो पानी है ना अच्छे से गर्म हो गया है और थोड़ी देर में अच्छे से उबलने लग गए थे। फिर मैंने गैस की फ्लेम जो है पूरी बंद कर दी थी और फिर मैंने उसमें एकदम से ऊपर से ना ठंडा पानी रख दिया था। और ठंडा पानी रखने के बाद जो मतलब एक जाली वाला बर्तन है जो मेरा, उसमें मैंने पूरी जो नूडल्स है उनको अच्छे से छान लिया है और टिप टिप करके ना मैंने उसमें से जितना भी पानी है अच्छे से सारा निकल जाएगा जब तक, तो मैंने उसको रख दिया था। और फिर मैंने गरम गरम जो नूडल्स हो रहे हैं ना उसी में मैंने ऑयल के हाथ लगा कर ना पूरे नूडल्स में ऊपर से ऑयल और मतलब हाथों से ऑयल लगा दिया था। और फिर मैं ना इसको अच्छे से रुमाल से अच्छे से ढक के रख के चली जाऊंगी और ये तब तक ठंडे होते रहेंगे। और फिर मैं थोड़ी देर नीचे चली जाऊंगी, थोड़ी देर वॉक कर वॉक वॉक करने के लिए। तो फ्रेंड्स लोग भी मिल जाती हैं थोड़ी देर नीचे और सबके साथ बातचीत भी हो जाती है और मेरा वॉक भी हो जाता है। और पूरे दिन घर में ना थोड़ा अच्छा नहीं लगता, बाहर निकल जाओ तो थोड़ा सा अच्छा लगता है। बच्चे भी चले जाते हैं शाम को नीचे, तो इसीलिए मुझे भी घर पे अकेले अच्छा नहीं लगता, तो इसीलिए मैं भी चली जाती हूँ। और थोड़ी देर फिर घर आने के टाइम पे थोड़ी देर मंदिर में चली जाती हूँ और दर्शन कर लेती हूँ भगवान जी के। और फिर जो है मैंने आराध्या को और आरव को दोनों को बुला लूँगी और फिर इनको लेके जाऊँगी ऊपर। और आराध्या को बोल रही थी, आराध्या चलो ऊपर चलो ऊपर, उनका मन नहीं होता है, बोलते हैं मम्मा थोड़ी देर और, थोड़ी देर और। तो फिर मतलब जिद करके ही ऊपर लेके आना पड़ता है मुझे बच्चों को। और फिर ऊपर आने के बाद जो है फिर थोड़ी देर आराम करके पानी पी लिया था आराम से। और थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद आ, मैंने एक बड़ी साइज़ की प्याज ले ली है और छोटे छोटे से मेरे पास पत्ता गोभी रखे हुए थे, इनको भी जो है आ, काट लूँगी, मतलब स्लाइस में ही काटती हूँ वैसे मैं, पर ये छोटी सी थी ना तो इसमें ज़्यादा स्लाइस बनी नहीं थी, मतलब बड़ी वाली जो होती है ना ऐसे पतली पतली लंबी लंबी काटती हूँ तो इसमें ना अच्छी लगते हैं नूडल्स में। तो इसीलिए मेरे पास छोटी सी थी तो मैंने बारीक बारीक करके इसको काट लिया है और इस, इनको ना सबको अच्छे से वॉश कर लूँगी मैं, फिर जाके जो है इसको अच्छे से नूडल्स फ्राई करूँगी। और बच्चों को हो रही है जल्दीबाजी, बोल रहे कब बनेगा कब बनेगा, तो इसीलिए मैं ऊपर आने के बाद लग गई हूँ इनको बनाने में सीधे, और बच्चों की फरमाइश पूरी करने में। और बच्चों को पसंद भी आते हैं तो इसीलिए बनाती हूँ, अगर पसंद नहीं आते तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है, खाली वेस्ट, तो इसीलिए बना देती हूँ, बच्चों को पसंद आते हैं। तो इसीलिए देखिए सोचा आपके साथ भी रेसिपी शेयर कर लूँ इसकी। और तो तेल मैंने ढेर सारा तेल डाला है, ज़्यादा ही तेल लगता है थोड़ा इसमें। और फिर मैंने उसमें अदरक और लहसुन का जो है मैंने ग्रेट कर लिया था ना उसको ऐसे, तो अदरक और लहसुन को मैंने गरम तेल में डाल दिया है और थोड़ी देर इसको अच्छे से गोल्डन फ्राई करूँगी। और जब गोल्डन फ्राई हो जाएगी ना लहसुन, तो फिर मैं उसमें ऊपर से प्याज डाल दूँगी। और प्याज भी मैंने ना ऐसे स्लाइस में काटी हुई है और बहुत टेस्टी लगती है ऐसे चाउमीन में प्याज काट के रखो ना, अच्छी लगती है। <clears throat> तो प्याज जो है मेरे अच्छे से इसको फ्राई कर लूँगी। प्याज अच्छे से फ्राई करने के बाद फिर मैंने उसमें डाल दिया था बारीक काट के, वो भी मैंने स्लाइस में ही काटा हुआ है, कैप्सिकम एक ही डाला है मैंने, तो एक शिमला मिर्च डाली है मैंने, उसको जो है अच्छे से वो भी स्लाइस में काट दी है। और फिर मैंने उसके ऊपर से डाल दिया है पत्ता गोभी, और पत्ता गोभी के ऊपर से फिर मैंने थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाला है, ज़्यादा नहीं डाला, बस थोड़ा सा डाला है। और जो मैंने नूडल्स ली थी ना उसमें दो पैकेट वो उसके मसाले भी आए हुए थे, वो मसाले भी मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। और नमक डाल दिया है, मिर्च डाल दिया है और ऊपर से थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है। मिर्च मैंने ज़्यादा नहीं डाली है, आरव को तीखी पसंद है और आराध्या को तीखी नहीं पसंद है, तो इसीलिए मिर्च मैंने कम डाली है। और थोड़ा सा मैंने उसमें डाल दिया है अजीनोमोटो, और फिर मैंने इसमें डाल दिया है विनेगर, और उसके बाद फिर मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा सोया सॉस। और तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है चाउमीन में और अच्छी भी लगती है खाने में। तो सब्ज़ी जो है मेरी हल्की सी पक गई थी और फिर मैंने इसमें डाल दिए हैं ऊपर से नूडल्स। और नूडल्स देखिए मेरे एकदम अलग-अलग हो रहे हैं, बहुत अच्छे हो रहे थे क्योंकि मैंने इनमें ना तेल लगा दिया था, तो तेल लगाने से ना तो अच्छे हो जाते हैं, एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं। और फिर मैंने जितने भी मसाले बनाए हुए थे ना चाउमीन में, तो उनको अच्छे से मैंने पूरा मिक्स कर लिया है। और जितने भी नूडल्स हैं मतलब उनमें सब में अच्छे से मसाले लग जाएंगे ना जब तब। और गैस मेरी एकदम धीमी आंच पे अभी भी पक रहे हैं ये। और फिर मैंने अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर मैंने गैस जो है पूरी बंद कर दी थी। और फिर मैं इसको थोड़ी देर में बच्चों के लिए डाल दूँगी। और बच्चे किचन में चक्कर लगाना उनका स्टार्ट हो गया था, बोल रहे थे मम्मा कब बनेगी कब बनेगी, और खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है, तो इसीलिए वो लोग भी वेट कर रहे थे। तो यहाँ पर हरा धनिया मैंने काट कर रख लिया है और ऊपर से रख दिया है हरा धनिया, और थोड़ा सा और टेस्ट बढ़ जाएगा हरे धनिए से, बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में, खुशबू आती है बहुत अच्छी हरे धनिए की। और फिर मैंने जो है प्लेट में सर्व कर लिया है और सच में बहुत अच्छे हो रहे थे, अच्छे बने थे। और थर्टी रुपीज़ के आए थे एक पैकेट तो मैंने दो ले लिए थे और अच्छे खासी मतलब क्वांटिटी में बन गए थे और बच्चों का पेट भी भर गया था। मतलब सारी ख़त्म हो गई थी और अच्छे बने थे तो इसीलिए बच्चों ने सारी चट कर दी थी और थोड़े से मैंने भी अपने लिए लेके आ गई थी और फिर आरव को चाहिए थी अपने लिए कोल्ड ड्रिंक तो उसने बोला मुझे कोल्ड ड्रिंक चाहिए तो फिर उनके लिए कोल्ड ड्रिंक डाल दी थी थोड़ी थोड़ी सी और फिर बच्चों को दे दिया था। तो जी बच्चों को दे दिया है और साथ ही जो है अपने लिए भी लेके आ गई हूँ और मैंने भी टेस्ट करे थे और बहुत टेस्टी बने थे और अब मेरे बच्चों को बहुत पसंद है तो इसीलिए मैं घर पे बना लेती हूँ। और इधर हमारे उधर क्या है ना ए, मतलब पास में इतने मिलते भी नहीं है और मिलते हैं ना जो मतलब इतना ज़्यादा टेस्ट अच्छा नहीं लगता और तो इसीलिए मैं घर पे ही ट्राई करती हूँ। तो घर पे ही बनाती हूँ अधिकतर बच्चों के लिए ये सब चीज़ें और अच्छी भी लगती हैं और खाने में जो है अपना पेट भी भर जाता है अच्छे से बच्चों का और पैसे भी थोड़ा बच जाते हैं। तो बाहर तो बहुत महँगी प्लेट मिलती है। और तो यहाँ पे देखिए सिक्सटी रुपीज़ में हम तीनों के लिए बहुत अच्छे से हो गए थे और बच्चों ने भी जो है पेट भर के अच्छे से खा लिया था। तो जी देखिए यहाँ पे खाना हमारा हो गया है और बर्तन जितने भी थे सारे वॉश करके रख लूँगी और बर्तन तो ज़्यादा नहीं थे मेरे, थोड़े बहुत ही थे क्योंकि मैंने नूडल्स ही बनाए थे तो ज़्यादा बर्तन नहीं हुए थे और यहाँ पे जितने भी बर्तन थे मैंने सारे वॉश करके रख लिए हैं और पहले ही मैंने वॉश करके रख लिए थे और पानी जो है जितना सब पानी जो यहाँ पे हुआ है ना सारा वाइपर मार के निकाल लूँगी और किचन भी जो है अच्छे से क्लीन करके रख लूँगी। और आज की रेसिपी आपको मेरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप तो जी यहाँ पे मेरी किचन भी क्लीन हो गई है और बच्चों को भी नूडल्स बहुत पसंद आई और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप मेरे चैनल पे नए आते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तब तक के लिए take care and bye bye.